Hello friends, welcome to our YouTube channel Study SHB Official. This is Saddam Bali. How are you friends? I hope you are doing well. तो फ्रेंड्स आज मैं जो है थर्ड लेक्चर जो है Accountancy & Book Keeping पे लेके आया हूँ। फ्रेंड्स काफ़ी कमेंट्स बॉक्स में जैसे आप पूछ रहे थे कि कब नया लेक्चर नेक्स्ट कब आएगा, कब आएगी नेक्स्ट वीडियो, तो आ, मैं आज के लिए जो है थर्ड लेक्चर लेके आया हूँ। तो फ्रेंड्स आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बने रहिए हमारे साथ, हम जो है कंटिन्यूसली आपके लिए लेक्चर्स लेके आएंगे और आपका सिलेबस कंप्लीट हंड्रेड परसेंट होगा। तो फ्रेंड्स वीडियो को देखने से पहले मैं कुछ आपसे बातें कहूँगा कि जब आप वीडियो देखते हो तो कमेंट्स और लाइक्स आपके ज़रूरी होने चाहिए, क्योंकि कमेंट्स और लाइक्स से ही हमें मालूम होगा कि आप यहाँ पे हमारे साथ जुड़े हुए हैं। तो फ्रेंड्स आपकी कमेंट्स और लाइक हमारे लिए करेज हैं। तो फ्रेंड्स ज़रूर कमेंट्स और लाइक कीजिएगा और नए सब्सक्राइबर जो हैं बेल आइकन पे क्लिक कीजिएगा, क्योंकि अपकमिंग वीडियोस के लिए इन्फॉर्मेशन जो है आपके बेल आइकन पे जब क्लिक करेंगे तभी आपको मालूम हो पाएगा। तो फ्रेंड्स जैसे हमने टू लेक्चर्स ऑलरेडी जो है इसके कंप्लीट किए हैं, अब थर्ड लेक्चर है, जिन्होंने जो टू लेक्चर्स नहीं देखिएगा उनको ज़रूर देख लीजिएगा। और नेक्स्ट बात जो कमेंट बॉक्स में कुछ पूछ रहे थे कि सर मैथमेटिक्स कराया जाए, कब स्टैटिस्टिक्स कराया जाए, कोई बोल रहा था दूसरा सब्जेक्ट कराया जाए। तो फ्रेंड्स हमने जैसे अभी Accountancy & Book Keeping चल रहा है और दूसरा हमने मैथ्स का पहला लेक्चर प्रोवाइड, अब मैथ्स इन दो को कंप्लीट करते हैं हम, उसके बाद फर्दर अगर आपकी अगर कोई भी ओपिनियन सजेशन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, अकॉर्डिंगली हम कंसिडर करेंगे। तो फ्रेंड्स ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा जो आपकी ओपिनियन हो। तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज का जो टॉपिक है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले अकाउंटिंग पीरियड क्या होता है, क्योंकि अब हमने इसके बाद अकाउंटिंग पीरियड के बाद इसकी ब्रांचेज, अकाउंटिंग की ब्रांचेज पढ़नी है, तो उसको समझने के लिए अकाउंटिंग पीरियड होना ज़रूरी है, समझ अंडरस्टैंड होना इसका ज़रूरी है। तो अकाउंटिंग पीरियड क्या होता है, सिंपल लैंग्वेज में समझाता हूँ मैं अकाउंटिंग पीरियड क्या होता है। अकाउंटिंग पीरियड होता है, मान लीजिए हमारे कोई बिजनेस का चार साल पीरियड है, चार साल पीरियड है। अब चार साल पीरियड है तो हम हर साल में जो वन ईयर्स में इसको फाइनेंशियल रिकॉर्ड, जो हर ईयरली बेसिस पे हर साल एक साल कंप्लीट होने पे हम इसकी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन इसको रिकॉर्ड करेंगे, हमने क्या बेनिफिट हुआ, हमने क्या परचेज, क्या सेल, कितना बेनिफिट है, जो इस वन साल में हम जो ये ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करते हैं इसी को बोलते हैं accounting period. Friends I hope आपको समझ आ रही है अकाउंटिंग पीरियड क्या होता है। According to this concept the long life of business is divided into justifiable accounting periods, यानी कि अगर बिजनेस की लाइफ जितनी भी है उसको हम हर साल के एक अकाउंटिंग पीरियड्स में उसको डिवाइड करते हैं, उसको बोलते हैं अकाउंटिंग पीरियड। मतलब कि मान लीजिए मैंने जैसे अभी आपको बताया फोर ईयर एक बिजनेस की, बिजनेस की लाइफ है, मान लीजिए फोर साल का हमने प्रोजेक्ट किया है, हर साल बेसिस पे हम इसको ईयरली बेसिस पे हम जो है एक अकाउंटिंग एक पीरियड में इसको हम इसके रिकॉर्ड को देखेंगे, रिकॉर्ड मेंटेन करेंगे, कितना परचेज, कितनी ट्रांजैक्शन हुई, कितनी सेल्स हुई, कितना बेनिफिट हुआ है, तो इसको हम ईयरली बेस पे करते हैं, इसी को कहा जाता है अकाउंटिंग पीरियड। तो फ्रेंड्स अब ये क्या accounting period, this period is known as accounting period. अब ये क्यों किया जाता है ऐसा?
मतलब कि ईयरली बेस पे क्यों जो है रिकॉर्ड मेंटेन किया जाता है, ये इसलिए किया जाता है ताकि बिजनेस अगर बिजनेस अगर प्रॉफिट में जा रहा हो तो प्रॉफिट को फर्दर की इंक्रीज़ किया जाए। फ्रेंड्स, अगर प्रॉफिट हमारा किसी कंपनी का प्रॉफिट या बिजनेस का प्रॉफिट इंक्रीज़ हो रहा है तो उस बिजनेस को फर्दर इंक्रीज़ किया जाए, बिजनेस को फर्दर इंक्रीज़ किया जाए। अगर लॉसेस जा रहे हैं तो उस लॉसेस को, उस लॉस को किस तरह से कम किया जाए, उस लॉस को किस तरह से डिक्रीज़ किया जाए, यानी कि लॉस को कम किस तरह से किया जाए, इसलिए अकाउंटिंग पीरियड जो है, अकाउंटिंग पीरियड में इस बिजनेस की ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स जनरली यहाँ पे क्या होता है, अकाउंटिंग पीरियड में भी either a calendar year from January first to December thirty one. तो ये ये करता है किस पे, बिजनेस के नेचर पे डिपेंड करता है ना। तो मतलब this period is known as accounting period and the length of period, इस पीरियड की डिपेंड किस पे डिपेंड करता है, मतलब नेचर, बिजनेस के नेचर पे डिपेंड करता है, वो क्या चाहता है। लेकिन जनरली अगर देखेंगे अकाउंटिंग पीरियड में भी आइदर कैलेंडर ईयर, या तो कैलेंडर ईयर होता है जो जनवरी फर्स्ट से दिसंबर थर्टी वन तक होता है, या फाइनेंशियल जो फिस्कल ईयर होता है अप्रैल फर्स्ट टू मार्च इकतीस। इन मतलब कि ये क्या है, ये जनरली अकाउंट मतलब कि इसी में जो है अकाउंटिंग पीरियड को इंक्लूड किया जाता है। लेकिन ये ज़रूरी नहीं इन्हीं पीरियड में, ये डिपेंड करता है बिजनेस की नेचर की, वो कब इसको अपने ट्रांजैक्शन को, अपने रिकॉर्ड को किस कितने पीरियड्स के बीच में जो है करता है। तो फ्रेंड्स ये होता है account period. I hope friends आपको समझ आ चुकी होगी अकाउंटिंग पीरियड क्या होता है। अब नेक्स्ट है friends branches of accounting. Friends branches of accounting जो है तीन ब्रांचेज है इसकी, financial accounting, cost accounting, management accounting. और फ्रेंड्स ये तीन ब्रांचेज है, फाइनेंशियल अकाउंटिंग, कॉस्ट अकाउंटिंग और मैनेजमेंट अकाउंटिंग। फ्रेंड्स ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, ये समझना बहुत ज़रूरी है। आगे हमारा जो टॉपिक होगा, जो अकाउंटिंग साइकिल होगा, तो वहाँ वहाँ जो है उसको समझने के लिए इन कंसेप्ट्स का होना बहुत ज़रूरी है। तो फाइनेंशियल अकाउंटिंग, तो फ्रेंड्स कम ये फाइनेंशियल अकाउंटिंग क्या होता है, क्या होती है financial accounting? That means complete picture of business. Financial accounting क्या है? कंप्लीट पिक्चर है बिजनेस की। अब ये कंप्लीट पिक्चर बिजनेस की क्या दिखाती है? फाइनेंशियल अकाउंटिंग हमें बिजनेस की कंप्लीट पिक्चर दिखाती है। वो क्या होती है पिक्चर बिजनेस की? मतलब कि हमें ये दिखाती है प्रॉफिट बिजनेस में कितना प्रॉफिट है, कितना लॉस है, और फाइनेंशियल पोजीशन बिजनेस की क्या है। फ्रेंड्स क्या होता है इसमें? फाइनेंशियल अकाउंटिंग हमें हमें इस फाइनल अकाउंटिंग से ये मालूम होता है कि बिजनेस कंप्लीट, मतलब बिजनेस की जो पिक्चर कंप्लीट पिक्चर दिखाती है। फाइनेंशियल अकाउंटिंग से ये मालूम होता है कि बिजनेस की पिक्चर कैसी है, कंप्लीट पिक्चर ऑफ बिजनेस दिखाती है कि बिजनेस का प्रॉफिट कितना है, बिजनेस ने लॉस कितना कमाया, फाइनेंशियल पोजीशन बिजनेस की है। तो ये कहाँ से मालूम होता है? फाइनेंशियल अकाउंटिंग से ही हमें दिखा, ये फाइनेंशियल अकाउंटिंग से ही मालूम होता है।
तो friends, financial information required by the management and other interested parties can be provided. इसके अलावा प्रॉफिट और लॉसेज के बारे में बताती है हमें, फाइनेंशियल पोजीशन बताती है। इसके अलावा फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन भी मैनेजमेंट को देती है। अकॉर्डिंगली जो मैनेजमेंट या दूसरी किसी को देती है, पार्टीज को देती है, मैनेजमेंट को इंफॉर्मेशन प्रोवाइड ये करती है और मैनेजमेंट इसी इनकी इंफॉर्मेशन बेस पे डिसीजन लेती है। तो फ्रेंड्स, और फाइनेंशियल पोजीशन हम, हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, फाइनेंशियल पोजीशन को कैसे चेक की जाती है, बैलेंस ऑफ शीट से। तो बैलेंस ऑफ शीट मैंने आपको लास्ट सेकंड लेक्चर में आपको बताया था, जिन्होंने जो लास्ट टू वीडियोज़ नहीं देखी हैं ज़रूर देख लीजिएगा। तो फाइनेंशियल अकाउंटिंग क्या होती है, फाइनेंशियल अकाउंटिंग हमें ये बताती है कि बिजनेस की पिक्चर कैसी, कंप्लीट पिक्चर ऑफ बिजनेस दिखाती है फाइनेंशियल अकाउंटिंग। फाइनेंशियल अकाउंटिंग से हम मतलब कि कंप्लीट पिक्चर ऑफ बिजनेस का मालूम होता है, प्रॉफिट और लॉस, मतलब कि कंप्लीट पिक्चर ऑफ बिजनेस का मतलब है बिजनेस का प्रॉफिट और लॉस क्या क्या है, फाइनेंशियल पोजीशन बिजनेस की क्या है, प्रॉफिट और लॉस को कैसे कैलकुलेट करते हैं, फाइनेंशियल पोजीशन को कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो इसके बारे में जो है फाइनेंशियल अकाउंटिंग हमें बताती है। तो फ्रेंड्स, अब सबसे पहले प्रॉफिट किस तरह से कैलकुलेट किया जाता है, फ्रेंड्स प्रॉफिट किस तरह से कैलकुलेट किया जाता है, अब इसको हम समझते हैं। मान लीजिए फ्रेंड्स, अकाउंटिंग पीरियड, किसी बिजनेस का अकाउंटिंग पीरियड स्टार्ट होता है। मान लीजिए किसी अकाउंटिंग का जो है बिजनेस, मतलब किसी बिजनेस का अकाउंटिंग पीरियड स्टार्ट होता है अप्रैल फर्स्ट से उसका स्टार्ट होता है और मार्च इकतीस पे उसका एंड होता है। ये किसी बिजनेस का या किसी कंपनी का जो है अकाउंटिंग पीरियड है उसका। मान लीजिए कंपनी ने जो है वन थाउजेंड बिस्किट्स पैक जो है उसने मैन्युफैक्चर किए और मतलब कि वन थाउजेंड बिस्किट जो है मैन्युफैक्चर किया है। उसके बाद जब इस किसी इसने किसी ने सेल की इसकी, मतलब कि वन थाउजेंड बिस्किट जो है ये आ, किसी मतलब ये बिज़नेस के पास हैं, या हम मान लीजिए हम किस हमने मैन्युफैक्चर किए और अब हमने क्या करने हैं, बेचने हैं, तो इनकी सेल कितनी हुई, वन लाख इसकी सेल की, यानी कि वन थाउजेंड बिस्किट्स पैक है, इसकी हमने सेल कितनी की, वन लाख, वन लाख इसकी सेल हुई। अब इसकी कॉस्ट जो है सिक्सटी थाउजेंड है, मतलब जो लागत इस पर आई है कितनी है, सिक्सटी थाउजेंड है। अब जो प्रॉफिट हमारे पास बचेगा वन लाख में से सिक्सटी जो है सब्ट्रैक्ट करेंगे तो डिडक्ट करेंगे क्या बनेगा हमारे पास, फोर्टी, फोर्टी थाउजेंड। ये फोर्टी थाउजेंड फ्रेंड्स ये क्या है, ये प्रॉफिट है। तो that means इस तरह से मैं फाइनेंशियल अकाउंटिंग ये बताती है कि हम किस तरह से प्रॉफिट को कैलकुलेट करते हैं। तो फ्रेंड्स जब हम आ, सेल मतलब कि सेल जो हमने कितनी की और कॉस्ट कितनी आई, जब सेल में से हम कॉस्ट को डिडक्ट करते हैं तो वो हमारा प्रॉफिट होता है। तो यहाँ पे हमारे पास प्रॉफिट कितना आया फ्रेंड्स, फोर्टी थाउजेंड जो है प्रॉफिट आया। इस तरह से फाइनेंशियल अकाउंटिंग हमें ये मतलब कि ये बताती है कि हम किस तरह से प्रॉफिट को कैलकुलेट करते हैं।
तो फ्रेंड्स नेक्स्ट है फाइनेंशियल पोजीशन। अब फाइनेंशियल अकाउंटिंग में फाइनेंशियल पोजीशन की बिजनेस की बताती है। फाइनेंशियल पोजीशन क्या है, बैलेंस ऑफ शीट से हमें पता चलता है। अब मान लीजिए हमारे पास फ्रेंड्स बैलेंस ऑफ शीट का कंसेप्ट मैंने पीछे बताया था आपको सेकंड वीडियो में, उसमें देख लीजिएगा फ्रेंड्स। अब मान लीजिए फ्रेंड्स यहाँ पे आ, कोई एक बिजनेस है, बिजनेस कंपनीज के पास कोई एसेट्स पड़े हैं जिसकी वैल्यू मान लीजिए जिसकी वैल्यू फाइव लाख है। मानी एक बिजनेस कंपनी है, ऑनर बिजनेस है, उसके बिजनेस कंपनी है, तो उसके पास एसेट्स कितने हैं, एक कंपनी के पास एसेट्स कितने हैं, मान उसके पास जिसकी वैल्यू पाँच लाख है। अब ये एसेट्स जो है ऑनर ने कैसे कहाँ से लाए, ये मतलब कैसे ये एसेट्स जो है, ये एसेट्स की जो जितनी वैल्यू है ये कहाँ से खरीदे। मान लीजिए इसमें क्या किया है, जो ऑनर है उसने लोन उठाया, ये लोन लिया, दो टू लाख इसने लोन लिया, और जो इक्विटी है उसके पास इक्विटी थी कितनी है, अपना जो इक्विटी उसके पास पैसा है, इक्विटी क्या होता है जो भी बचता है लाइबिलिटीज़ के बाद जो पैसा बचता है। मान लीजिए उसने इक्विटी जो पैसा उसके पास अपना पैसा उसने लगाया है कितना है, थ्री लाख, तो थ्री एंड टू कितना फाइव लाख। मान लीजिए फाइव लाख एसेट्स है अब उसके पास, ऑनर के पास, ये किस पे लगाएगा, यानी कि कुछ बिजनेस की इंपॉर्टेंट चीज़ें खरीदने, जो एक्सपेंसिव चीज़ें उसके खरीदने में ये लगाएगा। तो फ्रेंड्स इस तरह से हम ये एसेट्स को हम बैलेंस ऑफ शीट्स को बता सकते हैं। इस तरह फाइनेंशियल जो अकाउंटिंग है इस तरह से हमें ये बताती है कि किस तरह से हम कैलकुलेट करते हैं इसको balance of financial position of business की। यानी कि एक बिजनेस ऑनर है, उसके पास कितना है एसेट्स है, उसके पास ये एसेट्स मतलब कि एसेट्स हैं जिसकी फ्यूचर में पाँच लाख जो है वैल्यू हो सकती है। अब ये एसेट्स उसने कहाँ से खरीदे हैं, ये एसेट्स की वैल्यू, ये एसेट्स कहाँ से लाए हैं उसने, मान लो उसने ये टू लाख जो है लोन लिया है, फाइव लाख उसके पास एसेट्स की वैल्यू ये कहाँ से लाए हैं, ये एसेट्स कहाँ से खरीदे हैं इसने, मान लीजिए दो लाख का उसके पास लोन है और थ्री लाख उसका अपना है जिसमें इसने मतलब कि वो लगाया है बिजनेस पे, तो टोटल कितना है फाइव लाख। अब ये फाइव लाख क्या करेगा, फाइव लाख ये बिजनेस पे इंपॉर्टेंट चीज़ें एक्सपेंसिव चीज़ें परचेज करेगा। तो फ्रेंड्स इस तरह से हमें balance sheet final position business की पोजीशन के बारे में पता चलता है, फाइनेंशियल पोजीशन। फ्रेंड्स नेक्स्ट है कॉस्ट अकाउंटिंग, जो सेकंड सब डिवीजन है इसकी ब्रांचेस ऑफ अकाउंटिंग की, तो कॉस्ट अकाउंटिंग। अब ये कॉस्ट अकाउंटिंग क्या है, ये हमें क्या बताती है, ये क्या है कॉस्ट मैनेजिंग टूल्स, मतलब कॉस्ट मैनेजिंग टूल्स है हम किस तरह से कॉस्ट को कैलकुलेट करेंगे, किस तरह से कॉस्ट को कैलकुलेट करेंगे, ये क्या है कॉस्ट मैनेजिंग टूल है। कॉस्ट अकाउंटिंग क्या है कॉस्ट मैनेजिंग टूल्स, ये हमें बताती है किस तरह से कॉस्ट को हम कंट्रोल करेंगे, हम किस तरह से कॉस्ट को जानेंगे, किस तरह से हम कॉस्ट को कैलकुलेट करेंगे। It also helps in controlling the cost and providing necessary costing information to management for decision making. ये हमें क्या बता, बताती है कॉस्ट अकाउंटिंग कि हमें ये, ये, ये इस, इस तरह से भी हेल्प करती है कि हम कॉस्ट को किस तरह से कंट्रोल करें। इसके अलावा इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट को देती है। फ्रेंड्स यहाँ पे याद रखना आपने, जो फाइनेंशियल अकाउंटिंग है और कास्ट अकाउंटिंग है, ये दोनों जो है इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं किसको, जो हमारे मैनेज अकाउंटिंग मैनेजमेंट है उसको जो है इंफॉर्मेशन प्रोवाइड है और वो अकॉर्डिंगली डिसीजन लेता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो कॉस्ट जो कॉस्ट अकाउंटिंग ये क्या हमें बताती है, ये कॉस्ट अकाउंटिंग क्या है, कॉस्ट मैनेजिंग टूल्स है। किस तरह से हम कॉस्ट को, हम किस तरह से कॉस्ट को कैलकुलेट करें, किस तरह से हम कंट्रोल करें कॉस्ट को। तो फ्रेंड्स किस तरह से हम कैलकुलेट करेंगे, आइए फ्रेंड्स समझते हैं इसको। मान लीजिए फ्रेंड्स मान लीजिए फ्रेंड्स हमारे पास यहाँ पे क्या है, हमारे पास मतलब कि हमने एक बुक बनाई है। मान लीजिए हम कोई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी, हमने एक बुक बनाई है, मान लीजिए एक बुक बनाई, इस पे जो इंक पे कॉस्ट लगी कितनी लगी, रुपीज़ टेन इसकी कॉस्ट आई। और इस पे पेजेस पे कितनी कॉस्ट आई, फिफ्टीन रुपीज़ फिफ्टीन। और बाइंडिंग पे जो इस पे कॉस्ट आई कितनी, रुपीज़ फिफ्टीन आई। तो टोटल कितनी की हुई कॉस्ट यहाँ पे, टोटल कितनी हुई, रुपीज़ फोर्टीन, रुपीज़ फोर्टीन। अब ये, अब हमने ये डिसाइड करना, ये कास्ट अकाउंटिंग जो है, कास्ट अकाउंटिंग क्या दिखाती है, अब कास्ट अकाउंटिंग इसी कास्ट पे ये दिखाती है कि हम ये डिसाइड करती है हम सेल प्राइस क्या किस तरह से रखेंगे। मतलब का ये इन सब चीज़ों को जानने के बाद जो है अकाउंटिंग कास्ट ये मतलब कि मालूम ये करती है, डिसाइड करती है कि हम किस कितनी प्राइस पे जो है इसको सेल करेंगे। यानी कि यहाँ पे हमारे पास कॉस्ट कितनी, टोटल कितनी आई, रुपीज़ फिफ्टीन, टेन और टोटल लगा कितना हमें एक बुक पे तैयार हुई, रुपीज़ फोर्टीन पे। अकॉर्डिंगली ये डिसीजन लिया जाता है, इसी के कॉस्ट अकाउंटिंग ये डिसीजन लेती है कि हम अब कॉस्ट अकाउंटिंग से ही मालूम ये लगता है हमें कि अब हमें जो है फाइनल जो है सेल कितने में करनी है। तो मान लीजिए हमने रुपीज़ सिक्सटी में इसको सेल किया तो टोटल हमारे पास जो प्रॉफिट कितना रहा है, ट्वेंटी। तो कॉस्ट अकाउंटिंग से ही हम डिसाइड कर सकते हैं कि किस कितने में जो है फाइनल जो है सेल हम करेंगे किसी प्रोडक्ट को। तो फ्रेंड्स I hope आपको कॉस्ट अकाउंटिंग की भी समझ आ चुकी होगी कि किस तरह से हम कैलकुलेट करते हैं। और फ्रेंड नेक्स्ट है मैनेजमेंट अकाउंटिंग। फ्रेंड्स अब मैनेजमेंट अकाउंटिंग क्या करती है, मैनेजमेंट अकाउंटिंग में क्या होता है, मैनेजमेंट अकाउंटिंग में हम क्या करते हैं, डिसीजन लेते हैं, डिसीजन लेते हैं बिजनेस के बारे में डिसीजन लेते हैं। एक्चुअली में क्या होता है, ये कैसे डिसीजन लेते हैं, जो फाइनेंशियल और अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन हमें मिली होती है, मतलब कि किस बेस पे जो फाइनेंशियल और अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन जो मिली होती है उसको हम किसको देते हैं, टॉप मैनेजमेंट को देते हैं। मतलब इससे क्या जाता है, जो टॉप मैनेजमेंट है उसको फाइनेंशियल और अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन दी जाती है। जो टॉप मैनेजमेंट क्या होते हैं, सीईओ और एमडी होते हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और मैनेजिंग डायरेक्टर जो होते हैं, इनको दी जाती है। और ये क्या करते हैं, कंपनी की एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करते हैं। फ्रेंड्स ये टॉप मैनेजमेंट क्या करते हैं, डिसीजन लेते हैं और कंपनी की एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करते हैं। यानी कि जब इनको इंफॉर्मेशन, फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन दी जाती, फाइनेंशियल और कॉस्ट अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन इनको दी जाती है, अकॉर्डिंगली ये क्या करते हैं, ये कंपनीज की एक्टिविटी को जो है कंट्रोल करते हैं, डिसीजन लेते हैं बिजनेस के रिगार्डिंग। फ्रेंड्स इसको एग्जाम्पल से ज़्यादा बेटर समझते हैं। मान लीजिए फ्रेंड्स एक, मान लीजिए हम, हमने वन थाउजेंड बिस्किट्स हमारे पास हैं, पैक्स हैं, वन थाउजेंड बिस्किट पैक्स हैं, हमने मतलब कि वन थाउजेंड बिस्किट्स पैक हैं। अब इसकी सेल हमने कितने में की है, वन लाख में इसकी सेल की है। मान लीजिए स्टूडेंट्स फ्रेंड्स वन लाख में इसकी हमने सेल की है। अब इसकी कॉस्ट कितनी आई है, फोर्टी थाउजेंड इसकी सेल आई, कितनी फोर्टी फोर्टी थाउजेंड इसकी सेल आई है। अब ये वन लाख में से फोर्टी जब हम डिडक्ट करेंगे तो सिक्सटी लाख जो क्या आया, सिक्सटी थाउजेंड क्या आया, प्रॉफिट आया, सिक्सटी थाउजेंड क्या आया, प्रॉफिट। फ्रेंड्स सेल हमने की यहाँ पे, सेल कितनी, वन लाख की सेल हुई। कॉस्ट कितनी जो हमने बिस्किट्स ये प्रोडक्शन, इसमें कॉस्ट लागत कितनी आई, चार फोर्टी थाउजेंड। अब हमारे पास प्रॉफिट कितना है, सिक्सटी थाउजेंड। मान लीजिए दूसरा प्रोडक्ट है, एक ए प्रोडक्ट है, एक बी प्रोडक्ट है। अब दूसरे प्रोडक्ट की बात करते हैं। मान लीजिए हमारे पास वन थाउजेंड आइसक्रीम्स पैक है, ठीक है, हमने इसको जो है सेल की, इसकी सिक्सटी थाउजेंड इसकी सेल हुई। कॉस्ट इसके कितने आई है, मान लीजिए फ्रेंड्स सेवेंटी थाउजेंड इसकी कॉस्ट हुई। अब यहाँ पे लॉस कितने का हुआ, सिक्सटी और मतलब सेल हमारी कितनी हुई सिक्सटी थाउजेंड की, कॉस्ट कितनी है जो लागत इस पे आई है सेवेंटी थाउजेंड, तो लॉस यहाँ पे जो कितना हुआ टेन थाउजेंड का, टेन थाउजेंड का। तो अब क्या मैं जो मैनेजमेंट है वो दोनों को कंबाइन कंबाइन करने के बाद ये देखेगी कि प्रॉफिट कितना हुआ, सिक्सटी यहाँ पे और टेन। अब सिक्सटी में से टेन करेगी तो that means overall वो प्रॉफिट दोनों को मिला के देखेगी तो फिफ्टी थाउजेंड जो है ओवरऑल जो मतलब बेनिफिट दोनों को मिला, after combination of both profit, दोनों का प्रॉफिट को यहाँ पर प्रॉफिट कितना सिक्सटी थाउजेंड और यहाँ फिफ्टी, दोनों को जो है दोनों को कंबाइन करने के बाद वो देखेगी फिफ्टी थाउजेंड जो है यहाँ पे इसको प्रॉफिट हो रहा है, यानी कि प्रोडक्ट ए को कितना प्रॉफिट हुआ सिक्सटी और प्रोडक्ट बी को कितना हुआ टेन थाउजेंड। अब दोनों को कंबाइन किया तो ओवरऑल कितना फिफ्टी थाउजेंड। अब ये मैनेजमेंट और जो डिसीज फाइनल डिसीजन होगा, जो टॉप मैनेजमेंट जो टॉप मैनेजमेंट कमेटी है, जो टॉप मैनेजमेंट होगी वो ये डिसाइड करेगी, जो जो भी डिसीजन लेती है वो टॉप मैनेजमेंट ही लेती है, टॉप मैनेजमेंट जो होती है वो ही डिसीजन लेती है। अब टॉप मैनेजमेंट क्या देखी करेगी, वो इस प्रोडक्ट जो बी को है क्लोज करेगी, प्रोडक्ट बी को क्लोज करेगी। क्यों करेगी प्रोडक्ट बी को क्लोज? ताकि उसको जो फर्स्ट प्रोडक्ट ए में है जो है सिक्सटी थाउजेंड का जो है प्रॉफिट हो रहा है फ्रेंड्स, सिक्सटी थाउजेंड का प्रॉफिट हो रहा है। और जो प्रोडक्ट बी है, प्रोडक्ट बी है उसमें उसको क्या हो रहा है, टेन थाउजेंड का लॉस हो रहा है फ्रेंड्स, टेन थाउजेंड का लॉस हो रहा है। इसलिए जो जो टॉप मैनेजमेंट है वो ये डिसाइड करेगी कि जो प्रोडक्ट बी है इसको क्लोज किया जाए, क्या क्योंकि वो प्रोडक्ट ए पे को ही रखेगी, क्योंकि प्रोडक्ट ए जो है प्रोडक्ट ए से उसको जो है बेनिफिट हो रहा है सिक्सटी थाउजेंड का, इसलिए प्रोडक्ट बी को क्लोज करेगी। तो इस तरह से फ्रेंड्स जो है मैनेजमेंट जो है डिसीजन लेती है अकॉर्डिंगली मैनेज जो टॉप मैनेज जो मैनेज अकाउंटिंग मैनेजमेंट है इस तरह से डिसीजन लेती है ऑन the base of जो उसको यानी कि जो उसको इंफॉर्मेशन फाइनेंशियल और फाइनेंशियल अकाउंटिंग से उसको इन्फॉर्मेशन मिली जो होती है, कॉस्ट अकाउंटिंग से उसको इन्फॉर्मेशन मिली होती है, उस बेसिस पे ये जो है डिसीजन लेती है और ये टॉप मैनेजमेंट जो होती है ये डिसीजन लेती है बिजनेस के बारे में। तो फ्रेंड्स ये था आज का हमारा लेक्चर, जो हमने आज जो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट तीन पढ़े इसमें, जो टाइप्स ऑफ यानी कि अकाउंटिंग, जो अकाउंटिंग ब्रांचेस ऑफ अकाउंटिंग के हैं, तीन ब्रांचेस हमने आज पढ़ी, यानी कि तीन कौन कौन सी थी फ्रेंड्स, इसमें जो इंपॉर्टेंट तीन ब्रांचेस हमने पढ़ी, एक फाइनेंशियल अकाउंटिंग, कास्ट अकाउंटिंग और मैनेज अकाउंटिंग। तो फ्रेंड्स आपकी अगर कोई भी क्यूरीज है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। फ्रेंड्स आपकी क्यूरीज, आपकी कमेंट्स, आपकी जो है मतलब कि ज़रूरी आप कमेंट बॉक्स में जो भी आपके डाउट्स होंगे आप ज़रूर लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप हमें यूट्यूब के अलावा हमारे जो है इस पर इंस्टाग्राम, फेसबुक, टेलीग्राम और ट्विटर हैंडल अकाउंट पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ज़रूर बने रहिए हमारे स्टडी एसएचबी ऑफिशियल में। नई वीडियो में लेके आऊँगा जिसमें हम बात करेंगे जो हमारा जो अकाउंटिंग साइकिल होता है, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बने रहिए स्टडी एसएचबी ऑफिशियल में। वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए, अगर लाइक नहीं करते डिसलाइक कीजिए। डिसलाइक क्यों किया रीज़न लिखिए कमेंट बॉक्स में। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए लेक्चर के साथ। बने रहिए स्टडी एसएचबी ऑफिशियल में। बाय, अल्लाह हाफिज़।